Bihar में मंत्रिमंडल का विस्तार होना है, लेकिन इस विस्तार से पहले जो बिहार की राजनीति जिस तरीके से सुगबुगाहट ले रही है, ये क्या कुछ और इशारा कर रही है? जिस तरीके से AIMIM के पांचों विधायक ने सीएम नीतीश कुमार से जाकर मुलाकात की, अब ये कयास लगाया जा रहा है कि क्या ये सभी जेडीयू ज्वाइन कर सकते हैं। ये कयास इसलिए लगाया जा रहा है क्योंकि इससे पहले बीएसपी के विधायक ने पार्टी ज्वाइन करने की जिस तरीके से खबर दी, इसको लेकर के जाहिर सी बात है हलचल बढ़ गई है। मेरे साथ AIMIM के विधायक Akhtarul Iman है बातचीत करने के लिए। सर, सबसे पहले तो मुलाकात कैसी रही?
मुलाकात अच्छी रही, मुलाकात अच्छी रही।
किन विषयों को लेकर आप लोगों ने मुलाकात?
देखिए, AIMIM जो जीत कर आई है, AIMIM बिहार के दलितों, पिछड़ों, शोषितों, वंचितों और इंसाफ से जो महरूम आबादी है उसकी आवाज़ बनकर आई है। और बिहार में सबसे ज़्यादा वंचित क्षेत्र अगर कोई है तो सीमांचल है। सीमांचल में अनेकों मसाइल हैं, आप गई हैं तो जानते होंगे और जानती होंगी आप। मामला यह है कि बाढ़ वहाँ की एक समस्या, बड़ी समस्या है। हर साल बस्तियाँ डूबती हैं और डूबने की उतनी शिकायत नहीं है जितना बस्तियों के कटने की शिकायत है। हमारे यहाँ घनी नदियाँ हैं, हिमालय के आगोश से निकलती है नदियाँ, हमारे यहाँ तेज़ धारा है और नदियों के किनारे बस्तियाँ हैं। हर साल दर्जनों बस्तियाँ विलीन हो जाती हैं नदियों में और हज़ारों घर हो जाते हैं विस्थापित। लोग डूब कर मरते हैं, मवेशी डूब कर मर जाती है, फसलें तबाह हो जाती है, खेती की ज़मीन हमारी रेतीली हो जाती है। हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी एक शब्द बहुत अच्छा बोलते हैं और हमें भी अच्छा लगता है कि राजकोष पर सबसे पहला अधिकार आपदा पीड़ितों का है, होना भी चाहिए। लेकिन इनके पदाधिकारी जो हैं वहाँ पर पाँव में मेहंदी लगाए हुए हैं और आपदा पीड़ितों को 2017 से जो लोग प्रभावित हुए हैं, जिनका घर कटा है, कैंप में रह रहे हैं, पक्के के मकान में जो रह रहे थे वो आज झोपड़ी में रह रहे हैं, खेमे में रह रहे हैं, पीने का पानी उनको नहीं है, जो जानवरों को जिससे पानी पिलाता था आज उनके लिए वो पानी पीने का वो नहीं है। और उन पर अब तक जो आपदा नियमावली के अनुसार जो उनको दिए हैं राशि, कुछ भी सहायता की राशि उनको नहीं मिल पाई। माननीय मुख्यमंत्री से यह कहने के लिए हम लोग गए थे कि साहब वहाँ कटावग्रस्त लोगों को इंसाफ मिले और घनी नदियाँ हैं और कटाव बहुत ज़्यादा है, जो ग्राम हमारे कटाव के शिकार हैं उनको बचाव के लिए काम किया जाए। लगभग हम लोगों ने 70 जगह और पूरा मिलाकर लगभग 100 जगह के बारे में हम लोगों ने लिस्ट दी है, लेकिन इनके पदाधिकारी 70 की जगह पर 10, 5 यही लिख के भेजते हैं और यहाँ पर भी कभी-कभी फंड के अभाव में योजनाएं स्वीकृत नहीं हो पा रही हैं। वो सिलसिले में याद दिलाने गए थे। 50-50 किलोमीटर घनी नदियां हैं और 50-50 किलोमीटर पर पुल बना हुआ है और उस पार माँ मरती है और बेटी इस पार रोती है और नहीं जा पाती है। 40 किलोमीटर 50 किलोमीटर की दूरी तय करनी पड़ती है। आज भी बीमारों के लिए वहाँ डॉक्टर नहीं है, हॉस्पिटल नहीं है, हॉस्पिटल है डॉक्टर से खाली पड़ा है और एम्बुलेंस भी वहाँ नहीं जा सकती।
चाहे डिलीवरी के केसेस हों, चाहे कोई बूढ़ा बूढ़ी बीमार हो, इमरजेंसी केसेस हों, वहाँ पर एंबुलेंस भी नहीं जा सकती। उस पर पुल बनाना सरकार की जिम्मेदारी थी, पुल नहीं बनाया। अब कश्तियों में पार हो रहे हैं तो एक तो कठिनाई है, दिक्कत है। अब उस पर अंग्रेजों के ज़माने का महसूल भी है कि तुमने इस क्षेत्र में जन्म क्यों लिया था, जुर्माना दो, कश्ती में पार होना है तो महसूल दो। ये सारी नाइंसाफियां हैं। तो इन सबको लेकर गए थे। अलीगढ़ यूनिवर्सिटी का मुद्दा है कि अलीगढ़ यूनिवर्सिटी का जो कैंपस किशनगंज के लिए एक ड्रीम प्रोजेक्ट था एजुकेशनिस्ट लोगों का कि साहब वहाँ पर हो और ज़मीन दी है माननीय मुख्यमंत्री जी ने, हम लोग इसके लिए बधाई देते हैं। लेकिन एनजीटी वालों ने उसमें एक लगा दिया है लफड़ा खामखा का, ये शिक्षा के विरोधी हैं या अकलियतों के विरोधी हैं या सीमांचल के दुश्मन हैं जो काम होने नहीं देना चाहते हैं, उसकी वजह से मामला अटका पड़ा हुआ है। वो भी कहने के लिए गए थे आप वो, आप जरा इस मामले में पहल कीजिए, आप अगर बिहार का विकास चाहते हैं तो क्या सीमांचल के विकास के बगैर बिहार का समुचित विकास हो सकता है? संतुलित विकास, इंसाफ के साथ तरक्की का अलाप, तो उसके बगैर इंसाफ कैसे हो सकता है? दूसरा मामला है कि हम लोग पांच विधायक चुनकर आए हैं, अच्छी खासी वोट भी हम लोग लेके आए हैं। बिहार में दूसरी पार्टियों को, जो हमसे छोटी पार्टियां हैं जिनके पास संख्या बल कम है, उनको पार्टी का दफ्तर मिला है, हमको भी पार्टी का दफ्तर मिलना चाहिए। ये मौज़ूआत थे जिस पर बात करने के लिए गए। और माननीय मुख्यमंत्री जी को मैंने देखा कि जब मैंने उनको कहा कि पचास पचास किलोमीटर पर पुल है हमारे, उसके पेशानी पे हमने बल देखा कि शायद लगता है कि उनकी संज्ञान में बात नहीं थी। हम लोगों ने बड़ी मजबूती से बात उनको दी है और हम लोग उम्मीद करते हैं कि शायद इस पर कोई एक्शन लें।
ठीक है, आपकी इन इस मुलाकात के दूसरे मतलब भी निकाले जा रहे हैं, राजनीतिक मायने निकाले जा रहे हैं कि नीतीश कुमार से मुलाकात जो हुई है तो क्या ये संभव है कि साथ में अगर आप पार्टी में जुड़ जाएं, अगर आप ज्वाइन कर ले AIMIM छोड़कर तो बेहतर विकास होगा, ऐसा है क्या?
आप ये बात बताइए तो विधायकों का एमएलए से, एमएलए लोग अगर मुख्यमंत्री से, चीफ मिनिस्टर से नहीं मिलेंगे तो किन से मिलेंगे? हाउस के लीडर हैं, राज्य के मुखिया हैं, हमारे समस्याओं का हल परचून की दुकान में होगा क्या? और वैसे बहुत सारी मिनिस्ट्रीज अभी सेंट्रलाइज हैं, तो जाहिर है कि उनसे मिलना ही था। इत्तेफाक से वहाँ जल संसाधन मंत्री भी थे जिससे हमारी ये समस्या जुड़ी हुई थी। हमारे लिए तो अच्छा हुआ कि बातों को उनके सामने समझ करने का मौका मिला। अब मायने निकालने का न किसी के दिल पे हमारा पहरा है, न किसी के सोच पे हमारा पहरा है, जो जिस चाहे से देखे।
मतलब आप ये स्पष्ट कर रहे हैं कि इसके दूसरे मायने नहीं निकाले जाए।
अब वो निकालना चाहे तो भाई, चूंकि निकालने वालों पर हमारा कोई कब्जा नहीं है, पहरा नहीं है, मेरा मामला साफ है, मेरी नीयत साफ है, मैं गया इसी काम से था।
हाँ भी नहीं बोलना है, ना भी नहीं बोलना।
भाई चलती सड़क है, कोई अर्थी उठाया जा रहा है, कोई बारात लिया जा रहा है, कोई बीमार माँ के लिए दवा के लिए जा रहा है, एक सड़क पर कई लोग गुजरते हैं। मुमकिन है कि कुछ लोग मंत्रालय मांगने गए होंगे, लेकिन हम तो सीमांचल की सारी समस्याओं का हल मांगने जाते हैं। हम तो यहाँ तक कहते हैं कि अगर हमारी सदस्यता भी चाहे तो इसकी बलि देने के लिए तैयार हूं, लेकिन सीमांचल के लोगों का हक दे दो, यही कहने के लिए। और फिर हमारा एक हिस्सा है कि अभी हम जिला स्तर से लेकर विभाग में, और विभाग से विभाग से लेकर के हम मंत्री तक और मंत्री से लेकर हम मुख्यमंत्री तक और आगे दिनों में हम गवर्नर साहब से भी मिलेंगे कि हमारे समस्याओं का समाधान हो। अगर इंसाफ के साथ तरक्की का दावा है तो सीमांचल के साथ बड़ी नाइंसाफी हुई है, उसका बड़ा बकाया है, उसको स्पेशल पैकेज दीजिए, वहाँ की समस्याओं का हल कीजिए, वरना नहीं तो हम लोगों ने ऐलान भी कर रखा है, सीमांचल की समस्याओं का करो समाधान वरना होगा चक्का जाम। उसके लिए एक बड़े संघर्ष की तैयारी का हिस्सा है हमारा ये।
नहीं तो पांचों विधायक जो एक साथ गए हैं, इसका, इस मुलाकात का
अरे तो इस पर तो बधाई दीजिए कि कितने एकजुट हैं हम लोग। अगर एक जाते तो आप कहते कि टूटने के कगार पर चुप के मिले, दो जाते तो कहते कि हाँ सिंग लगा, लगाई जा रही है, आप तो उससे भी मानी निकाल लेते।
एकजुट होने तो नहीं गए थे।
तीन चले जाते तो कहते कि पार्टी का टूटना निश्चित, तो आप तो ये भी मानी निकाल लेती। तो जब पांचों हम लोग गए हैं तो आप तो ये बताइए पूरी मजबूती के साथ, और वो गए हैं कि सीमांचल, चूंकि हम लोग जो भी जीत कर आए हैं सीमांचल की उस मजलूम आबादी ने हमें वोट दिया है, इसलिए सीमांचल के मुद्दे को लेकर एकजुटता की लड़ाई का संकेत है ये, संकेत है ये।
तो ये तो आपने स्पष्ट कर दिया है कि इसमें कोई
हम्म जी बिल्कुल नहीं निकालनी चाहिए लोगों को, बिल्कुल नहीं मानी निकालनी चाहिए। लेकिन चूंकि आप लोगों का टीआरपी जब तक कोई गलत मानी नहीं निकालेंगे, जरा सा लोगों को मैंने भटकावेगा
राजनीतिक मायने गलत मायने नहीं होते।
नहीं, गलत मायना इस मामले में मैं आप पर कोई आरोप नहीं लगा रहा हूं कि गलत मायना, गलत मायना इसलिए लगाने का कि बहुत सारे लोग मंत्रिमंडल की बात चला रहे हैं, कुछ सारे लोग कह रहे हैं कि विलय हो रहे हैं, है ना, तो ये बातें तो गलत ही है ना, तो इनको क्या कहेंगे आप, ये तो शुद्ध नहीं है ना, है ना, है ना।
चलिए शुक्रिया, शुक्रिया। तो ये Akhtarul Iman हैं जिनका कहना है कि हम आ, जो जिस क्षेत्र से आते हैं उस क्षेत्र के कई मुद्दे हैं, उन मुद्दों को लेकर हमने सीएम से मुलाकात की, लेकिन मायनों का क्या है, मायने निकलते रहते हैं। अपने सहयोगी विशाल राय के साथ नीतिश्री, एबीपी न्यूज़, Patna.
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।